हेलो एवरीवन, मेरा नाम सूरज आनंद है और Rapid Boom में आप सभी का स्वागत है।
परिचय। वासु अपने परिवार के साथ शिविर में गया है। वह नदी के पास खुली जगह में तंबू लगाने में अपने पापा की मदद कर रहा है। ऐसा करते समय वह महसूस करता है कि तंबू त्रिभुज जैसा दिखता है। इस अध्याय में आप समतल तथा ठोस आकृतियों के बारे में जानेंगे। आओ सीखें। समतल तथा ठोस आकृतियों को पहचानना। 3D यानी त्रिविमय के साथ 2D यानी द्विविमय वस्तुओं को मिलाना। सीधी तथा घुमावदार रेखाओं के बीच अंतर करना। आकृतियों के प्रकार। हम अपने चारों तरफ विभिन्न आकृतियों जैसे पेंसिल, रबर, मेजें, किताबें, कुर्सियां आदि को देखते हैं। ये ठोस आकृतियां कहलाती हैं। ऐसी आकृतियां जिन्हें हम कागज पर बनाते हैं, जैसे कि त्रिभुज, वर्ग, आयत, वृत्त आदि समतल आकृतियां कहलाती हैं। समतल आकृतियां 2D वस्तुएं भी कहलाती हैं। ठोस आकृतियों को 3D आकृतियां भी कहा जाता है। सभी 3D आकृतियों में गहराई पाई जाती है, जबकि 2D आकृतियों में नहीं पाई जाती है। वस्तुओं का मिलान करना। हम ठोस आकृतियों का मिलान समतल आकृतियों से कर सकते हैं। हम एक चॉक बॉक्स का मिलान एक वर्ग से कर सकते हैं। हम एक रबर का मिलान एक आयत से कर सकते हैं। हम एक तंबू का मिलान एक त्रिभुज से कर सकते हैं। हम एक गेंद का मिलान एक वृत्त से कर सकते हैं। 3D वस्तुओं को नाम देना। आओ अब हम ठोस वस्तुओं को नाम देते हैं। चॉक बॉक्स एक घन होता है। रबर एक घनाभ होती है। घन तथा घनाभ दोनों में किनारे तथा समतल सतहें होती हैं। चौक एक बेलन होती है। इसमें एक गोल सतह के साथ साथ दो समतल सतहें भी होती हैं। गेंद गोलाकार होती है। इसकी सतह गोल होती है। तंबू एक प्रिज्म होता है। इसमें किनारे तथा समतल सतहें होती हैं। 3D वस्तुओं की सहायता से 2D रेखा चित्र खींचना।
आओ हम कागज पर 3D के रेखा चित्र खींचना सीखते हैं और देखते हैं कि हमें क्या प्राप्त होता है। कागज के एक टुकड़े पर एक चॉक बॉक्स को रखते हैं। इसके बाहरी किनारों पर रेखा खींचते हैं। चॉक बॉक्स को हटा देते हैं। अब आप कागज पर एक वर्ग बना हुआ देख सकते हैं। कागज पर एक रबर रखते हैं। उसके बाहरी किनारों पर रेखाएं खींचते हैं। अब रबर को हटा देते हैं। आप कागज पर एक आयत बना हुआ देख सकते हैं। एक चौक को एक कागज पर खड़ा करके रखिए तथा उसके बाहरी किनारों से कागज पर रेखा खींचिए। अब चौक को हटा दीजिए। कागज पर आप एक वृत्त बना हुआ पाएंगे। कागज पर एक गेंद रखते हैं। इसके बाहरी किनारों पर एक रेखा खींचते हैं। अब गेंद को हटा देते हैं। आप कागज पर एक वृत्त बना हुआ देख सकते हैं। कागज पर एक छोटा तंबू रखते हैं। उसके बाहरी किनारों पर एक रेखा खींचते हैं। अब तंबू को हटा देते हैं। आप कागज पर एक त्रिभुज बना हुआ देख सकते हैं। सीधी रेखाएं। कागज के एक टुकड़े पर माचिस की कुछ तीलियां रखते हैं। तीलियों को तीन तरीकों से रखा गया है: क्षैतिज, लंबवत और तिरछी। क्षैतिज तीलियां आड़ी रेखाएं बनाती हैं। लंबवत तीलियां खड़ी रेखाएं बनाती हैं। तिरछी तीलियां तिरछी रेखाएं बनाती हैं। सीधी रेखाएं खींचना। हम एक सीधी रेखा कैसे खींचते हैं? जी हां, एक रेखक की सहायता से हम सीधी रेखाएं खींच सकते हैं। एक किताब या पेंसिल बॉक्स के एक किनारे की सहायता से भी सीधी रेखाएं खींची जा सकती हैं। वक्रीय रेखाएं। जो रेखाएं सीधी नहीं होती हैं उन्हें वक्रीय रेखाएं कहते हैं। एक कटा हुआ तरबूज वक्र होता है। पत्ती का किनारा वक्र होता है। हमने क्या चर्चा की? ठोस आकृतियां 3D आकृतियां कहलाती हैं। समतल आकृतियां 2D आकृतियां कहलाती हैं। रेखाएं खींचकर 3D आकृतियों का मिलान 2D आकृतियों से किया जा सकता है। घनाकार का मिलान वर्ग से, घनाभ का आयत से और वृत्त का गोले से मिलान किया जा सकता है।
तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Thank you and जय हिंद।